किस तरह से पिछले पंद्रह साल में लोगों का गुजारा हुआ है, आम जो लोग हैं उन पर क्या असर पड़ा है, और ये जो चौदह पंद्रह लाख लोग हैं उत्तर प्रदेश में सरकारी कर्मचारी, वो इसे किस तरह से देख रहे हैं?
Pension जो है ये हमारे स्वाभिमान का प्रतीक हुआ करती थी, ये कुछ रुपए नहीं थे। हमको अपने बच्चों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता था, किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़ता था।
बहुत से लोगों ने कि मृतक के आश्रित में नौकरी मिलेगी, अपने पिता की हत्या कर दी। आप इविल देखिए, बुराई देखिए। Pension नहीं मिली, बुढ़ों को घर से बाहर कर दिया गया। Pension नहीं मिली, पता चला कि उनकी लाइफ अगर दस साल चलना है तो दो साल चलती, इसके बाद वो मर जाते हैं और उनको हॉस्पिटल में दवाई नहीं मिलती।
योगी सरकार तो पाँच साल रही है, लेकिन उससे पहले समाजवादी सरकार थी। तो मैं ये पूछ रही हूँ कि अगर समाजवादी पार्टी को की नीयत इतनी ही साफ थी तो उन्होंने अपनी सरकार के दौरान इसे इम्प्लीमेंट कर दिया।
किसान आंदोलन ने ऐसी भूमिका रच दी जिसकी वजह से छप्पन इंच के सीने वाले आदमी को भी हाथ जोड़ करके बिल वापस करके माफी मांगना।
नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं Arfa Khanum Sherwani. यहाँ पुराने दौर का इलाहाबाद और अब का प्रयागराज, वहाँ पर हम जानने की कोशिश कर रहे हैं चुनावी रुझान क्या है। जहाँ जहाँ हम जाते हैं इलाहाबाद में, ऐसा लगता है कि हर गली, नुक्कड़, कोना इतिहास और ऐतिहासिक जो साक्ष्य हैं उनसे भरा पड़ा है। हर गली मोहल्ले में यहाँ पर इतिहास दबा हुआ है, दफन है वो इतिहास जो कई सौ साल पुराना है। अभी जहाँ पर मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर ये चंद्रशेखर आज़ाद पार्क है और यहाँ पर पीछे देखिए उनकी प्रतिमा लगी हुई है। यहाँ बताया गया कि यही इसी पार्क में चंद्रशेखर आज़ाद ने जब वो घेर लिए गए चारों तरफ से अंग्रेज़ों के ज़रिए, तो उन्होंने अपने को गोली मार ली। और मैं चाहती हूँ कि ज़रूर पढ़ें कि उनकी जो प्रतिमा है उसके नीचे क्या लिखा हुआ है। वहाँ लिखा है कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के अमर सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद जी, जिन्होंने विदेशी सत्ता के साथ सशस्त्र संघर्ष में गोली से आहत होने के कारण 27 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस को इसी स्थान पर वीरगति को वो प्राप्त प्राप्त हुए। तो आप ये देखिए कि चंद्रशेखर आज़ाद का ये इतिहास है और क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद जैसे लोग इलाहाबाद से जुड़े हुए हैं, क्रांतिकारी। और इसीलिए आज एक ऐसे मुद्दे पे हम चर्चा कर रहे हैं जो भी एक छोटी क्रांति के रूप में तब्दील हो गई है। हम बात कर रहे हैं OldPensionScheme की, कि कैसे पिछले लगातार कई महीनों में इस स्कीम को लेकर मांग बढ़ रही है कि जो पुरानी Pension स्कीम हुआ करती थी उसको वापस लाया जाए। यहाँ मेहमानों के ज़रिए मैं चर्चा करूँगी और आपको समझाने की ये कोशिश करूँगी कि आखिर जो नई जो Pension स्कीम है और पुरानी जो Pension स्कीम है, क्या फ़र्क है उसमें, और कैसे जो सरकारी नौकरी का जो एक सपना हुआ करता था, कैसे इस, इस स्कीम के ख़त्म होने से उस सपने को भी कुचला गया है। तो हमारी उत्तर प्रदेश की चुनावी यात्रा में अवध के रीजन में जिन जिन ज़िलों में हम गए, हमें बार बार एक ही आवाज़ सुनने को मिली कि यहाँ OldPensionScheme को लेकर एक तरह का एक आंदोलन चल रहा है, एक खामोश आंदोलन जिसे आप राष्ट्रीय तथाकथित राष्ट्रीय मीडिया पे जिसका कोई स्थान नहीं है। तो जब हमने यहाँ इलाहाबाद पहुँचे, इलाहाबाद वैसे भी प्रयागराज एक तरह से ट्रेड यूनियनिस्ट का शहर रहा है, यहाँ पर हर तरह की क्रांतियों का एक तरह से केंद्र रहा है। तो हमने सोचा इलाहाबाद में लोगों से बातचीत करते हैं, क्योंकि ये सिर्फ दो चार छः लोगों की बात नहीं है। पिछले लगातार काफ़ी दिनों से योगी आदित्यनाथ के ऑफिस के सामने भी लोगों ने धरना प्रदर्शन किया और मांग उठाने की कोशिश की। समाजवादी पार्टी ने इसको भांपते हुए एक चुनावी ऐलान कर दिया कि अगर वो सत्ता में आते हैं, सरकार बनाते हैं, तो इस स्कीम को वापस लेकर आएंगे। OldPensionScheme आखिर क्या होती है और उसके बदले 2004 में जब हमने देखा कि अटल बिहारी वाजपेयी की केंद्र में सरकार थी और उस दौरान उन्होंने नेशनल Pension स्कीम का ऐलान किया, यानी कि जो पुरानी स्कीम हुआ करती थी जिसमें कि जो सरकारी नौकरी का एक बड़ा वर्ग भारत में हुआ करता था, उनका जो एक सपना होता था कि जब नौकरी भी ख़त्म हो जाएगी तब उसके बाद भी हमारा बुढ़ापा बहुत अच्छे तरीके से गुजरेगा। मुझे याद है कि जब मैं पत्रकारिता में दाखिल हो रही थी तो कई बुज़ुर्गों ने ये कहा कि वो सब तो ठीक है, लेकिन ये बताओ कि बुढ़ापे में क्या करोगी, तुम्हें कौन सी Pension मिलेगी। लेकिन उसके बाद जब वो Pension की पूरी स्कीम ख़त्म हो गई, उसके बाद किस तरह से पिछले 15 साल में लोगों का गुजारा हुआ है, आम जो लोग हैं उन पर क्या असर पड़ा है, और ये जो 14-15 लाख लोग हैं उत्तर प्रदेश में सरकारी कर्मचारी, वो इसे किस तरह से देख रहे हैं कि क्या वाकई अगर सपा की सरकार आती है या सपा के लिए वो हमदर्दी उनके दिल में जाग गई है जब से उन्होंने इस स्कीम का ऐलान किया है चुनावी। और बीएसपी साथ साथ ये भी बताना अहम है कि सपा के ऐलान के बाद फिर बीएसपी ने भी कहा कि हम भी ऐसा करेंगे। पहले फेज़ के बाद उन्होंने इस तरह का स्टेटमेंट दिया। आ, आपका नाम क्या है?
ऋषिश्वर उपाध्याय। हम हाँ, All India Audit and Accounts Pensioners Association के असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल और यहाँ ऑडिट एंड अकाउंट ऑफिस के पेंशनर्स के हम जनरल सेक्रेटरी हैं।
तो मुझे ये बताइए कि 5 साल जब सरकार रही उत्तर प्रदेश में, तो आपने, आप लोगों ने 5 साल क्यों इंतज़ार किया इस आंदोलन को आगे बढ़ाने का? आ, क्यों नहीं चुनाव के वक्त ही क्यों इसको उठाया गया?
नहीं, चुनाव के वक्त नहीं है। ट्रेड यूनियन ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं, सेंट्रल ट्रेड यूनियन ऑर्गेनाइजेशन जिसके साथ हमारा कॉन्फेडरेशन भी रहता है, वो सब मिल करके हर साल स्ट्राइक कर रहे हैं। पिछले वर्ष भी स्ट्राइक हुई थी, इसके पहले भी स्ट्राइक हुई थी, जिसमें OldPensionScheme को फिर से लागू करने के लिए सबसे अहम हमारी सबकी डिमांड रहती थी। और इसके लिए जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आपके स्टेट के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये सारे के सारे, ये सबसे पहली मांग यही है कि OldPensionScheme को लागू किया जाए।
तो पहले हमें समझा भी दीजिए आप हमारे दर्शकों को कि ये OldPensionScheme क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग सरकारी कर्मचारी नहीं हैं, उम्र भी कम हो सकती है, तो उन्हें ये मालूम नहीं है कि 15 साल पहले कोई ऐसी Pension हुआ करती थी जिसको वापस लाने की मांग हो रही है।
अब आप हाँ, तो हम ये बताना चाहते हैं कि 1920 से के पहले जो भी Pension थोड़ा थी वो कंट्रीब्यूटरी हुआ करती थी। Pension के लिए सर्विस पीरियड में उनसे कुछ कंट्रीब्यूशन लिया जाता था। 1920 के बाद से ये कंट्रीब्यूशन बंद करके ये Pension देने की व्यवस्था आई है। और फर्स्ट पे कमीशन के बाद, सेकंड पे कमीशन के बाद, चौथे पे कमीशन में ये व्यवस्था आई कि कम से कम 50 तैंतीस परसेंट की सेवा के हिसाब से उनको Pension दिया जाएगा। और ये व्यवस्था तब आई जब 17 दिसंबर उन्नीस सौ बयासी को नाकरा का जजमेंट हुआ, जिसमें उन्होंने कहा कि ये Pension जो है ये डिफर्ड वेजेस का पेमेंट है, ये कोई खैरात नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है। और जो सर्विस वो करते हैं तीस पैंतीस साल, उसके एवज में उनको ये Pension दी जाती है, जिससे कि उनका बुढ़ापा भी सही ढंग से बीते, जिस तरह से वो रहे हैं उसी तरह से उनकी ओल्ड एज भी बीते।
तो क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं इसके में?
उसमें बेनिफिट सबसे बड़ा ये है कि अब आज के दिन सिक्स पे कमीशन के बाद से ये हो गया कि लास्ट पे का फिफ्टी परसेंट कम से कम उनको वेतन मिले, वो Pension मिलेगी। सपोज करिए पचास हज़ार किसी की बेसिक पे है एक्सक्लूडिंग डीए, तो उसको पच्चीस हज़ार रुपये कम से कम Pension मिलेगी। ये मिनिमम अमाउंट है। दूसरा बेनिफिट ये है कि जो इन्फ्लेशन के वजह से कीमतें घटती हैं उसको कंपनसेट करेगा डियरनेस रिलीफ। जैसे डियरनेस अलाउंस मिलता है रेगुलर एम्प्लॉयज़ को, तो डियरनेस रिलीफ मिलेगी। तीसरी चीज़ ये है कि ये हमेशा रिवाइज होगी, जैसे सैलरी रिवाइज होती है सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की, उसी तरह से ये भी, इसका भी रिवीजन पे कमीशन के रिकमेंडेशन से होता रहेगा।
आपका नाम क्या है?
सुभाष चंद्र पांडे, मैं All India Audit and Accounts Pensioner Association का एक्टिंग प्रेसिडेंट हूँ। और मैं कन्फेडरेशन, ये ये एसोसिएशन मेरी All India Audit and Accounts Association जो
और ये एसोसिएशन आपकी कब बनी?
दो हज़ार
वर्किंग था, मैं उसमें प्रेसिडेंट था। इसके बाद मैं उस All India Audit and Accounts, वो तो बहुत पुरानी हमारी है एसोसिएशन। इसके बाद पेंशनर्स एसोसिएशन में है।
तो ये ये आपकी तो ये आपकी नहीं, ये संस्था जो है जब Pension स्कीम को बंद कर दिया गया पुरानी, उसके बाद बनी?
और दूसरी नहीं, सबसे सबसे पहले से हमारी है, ये पहले से बनी हुई है। और दूसरा Confederation of Central Government Employees and Workers का मैं उत्तर प्रदेश का प्रेसिडेंट भी हूँ।
अब मुझे ये बताइए कि जो ये नेशनल Pension स्कीम है, जी हाँ,
जिस इसको हम कहते हैं, हम कर्मचारी नेता कहते हैं इसको, जो कर्मचारियों के आंदोलन को लगातार लीड कर रहे हैं कि this is no pension scheme, this is not NPS because of certain reasons, there are so many reasons.
मतलब नेशनल नहीं, नो Pension.
उन्नीस यस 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 यस, ये तो इनका दिया हुआ नाम है। उन्नीस सौ बीस तक हमारे कर्मचारी जो नौकरी करते थे हम लोग, तो एक महीने की एक्स्ट्रा तनख्वाह अलग से सरकार देती थी हमें।
1920 आज़ादी से पहले की बात करें,
नहीं नहीं, यस यस, अंग्रेजों के समय में धीरे, यस यस, इसके बाद जो है उसी को नाकड़ा केस में जैसा कि उपाध्याय जी ने चर्चा किया, हमको कहा गया कि ये कोई खैरात में सरकार नहीं देती है, ये हमारे मेहनत पचास साल जब साठ साल नौकरी करते हैं इसके बाद हमको मिलती है।
सौ साल पुरानी बात।
और अभी तक Pension जो पुरानी Pension स्कीम में इंश्योर्ड एंड डिफाइंड Pension थी, अभी तक। इनके यहाँ जो न्यू Pension है इसमें कुछ भी डिफाइन नहीं है, क्योंकि मैडम बड़ा दुखद सब यह है कि दिसंबर दो दिसंबर 2003 में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से इसको लागू कर दिया था। इतना बड़ा इशू क्या एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से लागू करना चाहिए था? ये तभी से हमारे आंदोलन चल रहे हैं। हमारी जितनी सेंट्रल ट्रेड यूनियंस हैं, कन्फेडरेशन है जिसमें सारे सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ आते हैं, रेलवे की है, रक्षा की है, सारी यूनियंस मिल के इसको लगातार लड़ रही हैं सारे फोरम पर।
नहीं, तो मुझे ये बताइए कि जो ये स्कीम है जिसे मार्केट से जोड़ा गया कि आप कुछ पैसा लगाएंगे, कुछ पैसा सरकार देगी, इसमें क्या खराबी है?
जी जी, इसमें खराबी ये है कि हमारा पैसा जो इसके पहले Pension मिलती थी हमारे फंड से काटा नहीं जाता था। आज 10% हमसे कटौती होती है और 14% सरकार देती है। कितना हो गया पैसा? 24%। और इस 24% काटने का ये मकसद है कि शेयर मार्केट में लगाना, ये भी कारपोरेट्स के हवाले करना। तो आप जानती हैं शेयर घटेगा तो हमारी हमारा वो मेहनत की कमाई का पैसा भी चला जाएगा। यहाँ यहाँ भी लक्ष्य कारपोरेट्स को उनको फ़ायदा पहुंचाना है।
तो यानी जो ये माना जाता था कि आराम से बुढ़ापा गुजरेगा, वो आराम नहीं है इसमें, अगर मार्केट से भी लिंक कर दिया।
नहीं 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 नहीं, बहुत ये Pension जो है ये हमारे स्वाभिमान का प्रतीक हुआ करती थी।
हाँ
ये कुछ रुपए नहीं थे, हमको अपने बच्चों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता था, किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़ता था। जैसे आजकल पत्रकार ही ट्रबल में है, हमारे पास पैसा रहेगा, मान लीजिए कोई पत्रकार है, नया एडवोकेट है या हमारे तमाम साथी हैं, तो हम उसको आराम से अपनी जेब से दे सकते थे। हमारा बेटा नहीं ना रोकेगा हमको।
सुन रहे हैं आप लोग, पत्रकार पत्रकार लोग सुन लीजिए कि अगर OldPensionScheme वापस आ गई तो पत्रकारों की मदद हो जाएगी, यहाँ
अच्छा ये बताइए, आज सिर्फ एनडीटीवी छोड़ के, वो भी एनडीटीवी में रवीश कुमार, आज सारे लोग क्यों वायर ज्वाइन कर लिए हैं? जो सारे लड़के अच्छे अच्छे हैं क्यों वायर ज्वाइन कर लिए हैं? कितना लाइफ का रिस्क लेकर के ये लोग करते हैं, ये काम कर रहे हैं जो आप कर रही हैं। आपके ऊपर भी तो लोगों की निगाह रहती है कि भाई कौन कौन सा इशू आप लोग उठाते रहते हैं। और जो वर्तमान सरकार है, ये सरकार कुछ भी कर रही, कुछ भी किसी गरीब के लिए, कर्मचारी के लिए, किसान के लिए नहीं कर रही है। इसका केवल और केवल लक्ष्य है कि बाई ऑल मीन्स कारपोरेट को फ़ायदा पहुंचाना है। जैसे केवल कारपोरेट्स को, जो इनके कुछ चुनिंदा पूंजीपति हैं।
कारोबारियों को फायदा पहुंचे। और जी हाँ,
देखिए कोरोना में ऑक्सीजन की का अभाव था, दवाओं का अभाव था, इंजेक्शन्स का अभाव था, लेकिन ये लोग क्या कर रहे थे, उसको भी व्यापार वही आपदा में अवसर तलाश रहे थे।
मैं वापस आती हूँ Pension स्कीम पे। आपका क्या नाम है?
राम सागर।
जी, अ, मुझे बताइए कि जो लोग अ, पिछले पंद्रह साल में जो जिन लोगों को इस स्कीम का फ़ायदा नहीं मिला, अ, उनके हालात के बारे में कुछ हम जान सकते हैं?
हाँ, उनके हालात में ये है कि जिनको गारंटी हो गई Pension नहीं मिलेगा। हमारा स्टेट गवर्नमेंट का तमाम जो एम्प्लाई है, बहुत से लोगों ने कि मृतक के आश्रित में नौकरी मिलेगी, अपने पिता की हत्या कर दी।
आप इविल देखिए, बुराई देखिए, Pension नहीं मिली, बुढ़ों को घर से बाहर कर दिया गया, Pension नहीं मिली, पता चला कि उनकी लाइफ अगर 10 साल चलना है तो 2 साल चलती, इसके बाद वो मर जाते हैं और उनको हॉस्पिटल में दवा ही नहीं मिलती। ये तमाम बुराइयाँ जो पैदा हुई, आज की तारीख में जो रिटायर होने वाला है कर्मचारी, जिसको Pension नहीं मिलेगी, वो रोज़ पकड़ के छोड़ता है कि Pension कब मिलेगी। और आज के दौर में समाजवादी पार्टी ने कहा मैं Pension दूंगी, तो ऐसे में सारे लोग कहते हैं कि अगर योगी, मैं कुछ पॉलिटिकल बात करना चाहता हूँ, योगी ने आते ही मान बुराई को, बुरे आदमी को ठोकने की घोषणा की है, तो इस बार हमारा कर्मचारी भी ठोकेगा और कस के ठोकेगा, योगी को बिल्कुल हटा देगा Pension के लिए। मतलब आप चलिए सड़क पे, अगर कर्मचारी है स्टेट का और सेंटर का, वो कहता हम भी ठोकेंगे और कस के ठोकेंगे, जिसको वोट नहीं देना था वो भी वोट देने के लिए तैयार Pension के लिए।
लेकिन मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि योगी सरकार तो पाँच साल रही है, लेकिन उससे पहले समाजवादी सरकार थी। तो मैं ये पूछ रही हूँ कि अगर समाजवादी पार्टी को की नीयत इतनी ही साफ थी तो उन्होंने अपनी सरकार के दौरान इसे इम्प्लीमेंट कर दिया होता।
बिल्कुल सही आप कह रही हैं कि योग इन्हीं समाजवादी सरकार में ही हमारी Pension रोकी गई थी स्टेट में। 2004 में हमारी Pension केंद्र से बंद हुई, अप्रैल 2005 में हमारी Pension रोक दी गई। हमने कोशिश किया कि मिल जाए, आंदोलन किया, तो ये सेंट्रल था, जो आप एक बात बोल रहे हैं कि ये केंद्र का नहीं है, लेकिन केंद्रीय कर्मचारी, केंद्रीय श्रम संगठन ने मिल करके बैठ करके आज की तारीख में 18 बार राष्ट्रीय हड़ताल कर चुके हैं। तो 28-29 मार्च को फिर नेशनल स्ट्राइक पूरे हिंदुस्तान में होगी, जिसमें हर कर्मचारी सेंट्रल का, स्टेट का होगा, बैंक का भी होगा, बीमा का भी होगा, और जितने भी कर्मचारी हैं वो सारे असंगठित क्षेत्र के लोगों को भी हम लोगों ने समायोजित करने के लिए कोशिश किया कि उनको Pension मिलनी चाहिए।
तो आप क्या कह रहे हैं कि दो हज़ार बारह से सत्रह तक समाजवादी पार्टी इसलिए लागू नहीं कर पाई क्योंकि केंद्र का आदेश था?
हाँ, केंद्र का आदेश था।
अब कैसे बदल जाएगा वो? मतलब अगर उनकी
नहीं नहीं, एक है, इसके बारे में बातचीत हुई, नहीं नहीं नहीं, इसके बारे में बात हुई कि स्टेट गवर्नमेंट को एक पावर है कि वो अपने यहाँ कोई चीज़ लागू कर सकती है, इस सेंटर की बात को माने हो चाहे ना माने।
तो इस पावर का इस्तेमाल पहले नहीं हुआ।
देखिए, जो सवाल आप कई बार से उठा रही हैं कि अचानक ये Pension की बात क्यों आई, इसमें एक डायमेंशन हम भूल रहे हैं। 2004 से लेके आज तक हम Pension की आवाज़ हमेशा हमेशा उठाते रहे, ऑर्गेनाइजेशन से भी उठाते रहे, अपने संगठन से भी, छोटे छोटे संगठन। मूल बात यह है कि इस समय इलेक्शन में जो पक्ष और विपक्ष आपको दिखाई दे रहा है, इसके अतिरिक्त नेपथ्य में भी एक विपक्ष है जिसको आप नज़रअंदाज कर रही हैं। किसान आंदोलन ने ऐसी भूमिका रच दी जिसकी वजह से छप्पन इंच के सीने वाले आदमी को भी हाथ जोड़ करके बिल वापस करके माफी मांगना पड़ा। और जो अटेवा लगातार Pension के लिए आवाज़ उठाता रहा, आज इस हिंदू मुस्लिम के खेल से अलग जो हम लोग की ज़िंदगी के मसले हैं वो मुद्दे बने हैं। ये मुद्दे पहले से हम लोग लड़ते रहे हैं, लेकिन आज जो आप सवाल उठा रही हैं क्यों मुद्दा बना है, क्योंकि नेपथ्य में जो विपक्ष है जिसको इस चुनाव में नज़रअंदाज किया जा रहा है, क्योंकि वो चुनाव तो लड़ नहीं रहा, लेकिन नेपथ्य में जो विपक्ष है उसकी वजह से आज हर पॉलिटिकल पार्टी को ये सवाल उठाना पड़ रहा है, इस डिमांड को आगे करना पड़ा। पहले भी हम करते थे लेकिन सुना नहीं जाता था, अनसुना कर दिया जाता था, लेकिन आज उनको ये लग रहा है कि ये आवाम अब हिंदू मुस्लिम के खेल से ऊब चुका है, अब वो अपने ज़िंदगी के मसाइल को सामने रखना चाहता है, इसलिए आज ये इशू पॉलिटिकल पार्टी भी उठा रही हैं।
तो आपको ये लगता है कि एक Pension का मुद्दा, मैं कल बात कर रही थी उन छात्रों से जो कम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, वो बड़े भाजपा फ़ैन हुआ करते थे, भाजपा के वोटर्स थे पहले, अब बता रहे हैं 28 साल 30 साल उम्र हो गई है, अभी ओवर एज हो जा रहे हैं बहुत सारे एग्जाम्स के लिए। तो क्या Pension भी एक ऐसी स्कीम है जिसमें लोग मज़हब और जाति का भेदभाव भूल कर, भेद भूल कर क्या एक मंच, मंच पर आ रहे हैं?
आएंगे, बिल्कुल आएंगे और आ, आ, रहे, आ रहे हैं, क्योंकि आज इस उम्र में अगर हम अपने दस रुपये के लिए, हज़ार रुपये के लिए अपने बच्चे के सामने हाथ फैलाएं, जो बच्चा खुद रोजी रोटी के लिए लड़ रहा है वो हमको क्या देगा? तो ऐसे हालात में वो भी समझ रहे हैं। और ये पुरानी Pension जो लागू करने की समाजवादी पार्टी ने घोषणा की है, उससे ये एक ऐसा मुद्दा है जिस पे हर धर्म, जात, भाषा का आदमी एक हो जाता है, क्योंकि ये डिमांड हमारी है। और वो लोग बड़ी चालाकी से ऐसे सवालों को उठाते हैं जिससे अवाम की एकता बिखर जाए। ये ऐसा मुद्दा है जिससे पूरा अवाम एकजुट हो जाएगा। और ऐसे मुद्दे, चाहे वो एमएसपी का मुद्दा हो, रेट का मुद्दा हो, बिल का मुद्दा हो, या Pension का मुद्दा हो, या नौकरी पैसे की बात हो, ये ऐसे मुद्दे हैं जो अवाम की एकता को तोड़ते नहीं हैं, एक करते हैं। और शायद एक बात मैं ये भी कहना चाहूँगा कि किसी भी, किसी आदमी की बात है, उसका रेफरेंस मैं दे रहा हूँ, उसने कहा कि जन आंदोलन उसी को जन आंदोलन कहते हैं क्यों जो जनता की एकता को विघटित ना करे। अगर कोई भी मुद्दा, कोई भी इशू, कोई भी आंदोलन क्वांटम में चाहे जितना बड़ा हो, इंटेंसिटी उसकी चाहे जितनी भी बड़ी हो, लेकिन अगर वो आवाम की एकता को तोड़ता है तो जन आंदोलन नहीं माना जा सकता। जन आंदोलन वही है जो वॉल्यूम में भले ही थोड़ा हो, इंटेंसिटी उसकी कम हो, लेकिन आवाम को जोड़े। Pension का मुद्दा, एमएसपी का मुद्दा, या जो और मुद्दे हैं, नौकरी का, नेट का मुद्दा, ये ऐसे मुद्दे हैं जो आवाम को एकजुट करते हैं।
रहे हैं। तो आप ये नहीं सोचेंगे कि अब आपका जो कैंडिडेट है उसकी जाति क्या है, मजहब क्या है, जब आप वोट करने नहीं, आप पहले भी नहीं सोचते थे या मन बदल गया है?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं नहीं, अभी नहीं, पहले भी सोचते थे हम लोग, हमारी व्यक्तिगत बात तो पहले नहीं थी, पहले भी आम लोगों की बात हो रही है।
आम, आम लोगों की बात नहीं, मैं खासकर उन 15 लाख लोगों की बात कर रही हूँ जो इससे प्रभावित होते हैं।
देखिए अब नहीं, उस वो नहीं, वो, वो प्रभावित जो हो रहे हैं वो इस बात को समझ रहे हैं।
आपका क्या रीडिंग है? आप
देखिए ये मुद्दा सिर्फ समाजवादी पार्टी का ही नहीं है, उनको इस बात से उम्मीद जगी है कि पूरे हिंदुस्तान में सिर्फ एक बंगाल में ही आज भी पुरानी Pension स्टेट गवर्नमेंट को मिल रही है, एक स्टेट है।
सिर्फ एक स्टेट है।
और दूसरा ये स्टेट होने जा रहा है यूपी, जो बहुत बड़ा स्टेट है। और ये दोनों स्टेट का ये कदम उनमें ये उम्मीद जगा रहा है कि 2024 में ये मुद्दा Congress पार्टी के लिए भी अपना एक बड़ा मुद्दा होने जाएगा या उस चुनाव में ये मुद्दा बनेगा। तो सवाल इसका माने फौरी तौर पे आज की बात नहीं है, ये करंट के रूप में देखिए तो इसके दूरगामी परिणाम होंगे। और इसमें कौन ऐसी फैमिली है जो धर्म जात के आधार पे अपने फादर को जो Pension मिलना है, मिलने वाली है, उससे हट करके दूसरी जगह वोट करेगी? हमें नहीं लगता कि ऐसा।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो आपने देखा कि कल हमने हमने जो बात आपकी कराई वो उन लोगों से, उन छात्रों से, उन युवाओं से जो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से उनका भविष्य बन सके, यानी कि पहले तो एग्ज़ाम, जो कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारियां कर रहे हैं नौकरियों के लिए, तो पहले तो उनमें भर्तियां नहीं निकलती हैं, उसके बाद इम्तिहान हो जाता है तो उसमें भ्रष्टाचार से वो लिप्त हो जाता है और इसलिए कैंसिल हो जाता है, कभी पर्चा लीक हो जाता है। एक उस पीढ़ी से हमने आपको मिलवाया और अब ये दूसरी पीढ़ी से आप मिल रहे हैं जो उन्हीं का एक तरह से भविष्य है। और यहाँ बहुत हैरानी नहीं हुई मुझे और बहुत समझने में दिक्कत भी नहीं हुई कि किस तरीके से वो पीढ़ी और ये पीढ़ी आप मिलाइए कि अगर एक परिवार में ये दोनों हैं तो ना उनका कोई भविष्य नज़र आ रहा है, ना उनकी कोई आर्थिक व्यवस्था, जो आर्थिक स्थिति है उसको सुधारने की कोई एक तरह से संभावना नज़र आ रही है, ना ही इनकी नज़र आ रही है। तो एक परिवार में अगर दो पीढ़ियों से जुड़े हुए लोग हैं तो आप ये समझिए कि कैसे इतने बड़े राज्य में, 20 करोड़ लोगों के राज्य में कैसे लोगों को सिर्फ जाति और धर्म के आधार पर बांटकर सरकारें ये चाहती हैं कि जो असली मुद्दे हैं उनके ऊपर हिजाब डाल दिया जाए। इसीलिए हिजाब जैसे मुद्दे आप देख रहे हैं कि सामने नज़र आ रहे हैं, लेकिन वो हिजाब जब हटता है तो फिर इस तरह के लोग निकल कर सामने आते हैं और हमें पता चलता है कि ये असली मुद्दे हैं जिन पर उत्तर प्रदेश की जनता उम्मीद ये है कि वो वोट करेगी।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।